हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका मेंटोर Arjun Dua. आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे business mathematics में 5.3 एक्सरसाइज। जैसा कि मैंने आपको 5.2 एक्सरसाइज तक करवा दिया है, अगर आपने अब तक वो नहीं किए तो आप मेरी पिछली वीडियो जाकर जरूर देखें। आज हम 5.3 एक्सरसाइज से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो कि हमने 5.2 और 5.1 में सीखा था वो हमारे पास सिंपल में था, यानी कि हमारे पास एक ही फंक्शन हुआ करता था। लेकिन अब हमारे पास दो फंक्शन हो जाएंगे, उनका derivative देखिए किस तरह से होगा। जैसे कि हमारे पास इसमें हम सीखेंगे differentiation of product of two functions, यानी कि दो फंक्शन हमारे पास किस में होंगे, प्रोडक्ट में होंगे, उनको जो है हमें derivative करना होगा। तो देखिए किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हमारे पास हम जो है फंक्शंस ले लेते हैं u और v। U first function लेते हैं, v को हम सेकंड फंक्शन लेते हैं, इनका जो है derivative करना है। तो देखिए किस तरह से होगा। Derivative जब हम करेंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले जो फर्स्ट फंक्शन है, अब फर्स्ट फंक्शन कौन सा है वो देखिए और सेकंड फंक्शन कौन सा है वो देखिए। फर्स्ट फंक्शन हमारा ये है, सेकंड फंक्शन हमारे पास ये है। तो जैसे कि मैंने अब आपको बताया, हम क्या करेंगे, सबसे पहले इन दोनों की प्रोडक्ट हमें गिवन होगी। इसके लिए derivative क्या होगा हमारे पास, u as it is रखेंगे और v का derivative कर देंगे। U को एज इट इज़ रखेंगे, v का derivative कर देंगे किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। इसी तरह से फिर हमारे पास क्या आएगा, प्लस आएगा। उसके बाद v को हम लिखेंगे एज इट इज़ और किसका derivative करेंगे, u का derivative. जैसे कि आपने अभी सही बताया, u का derivative आ जाएगा। इस तरह से हमारे पास इसका इनका derivative इस तरह से होगा। तो देखिए एक एग्जाम्पल करवा देता हूँ, उसके बाद जो है हम अपना सेकंड पार्ट करेंगे इसी में, यानी कि सेकंड फॉर्मूला देखेंगे। तो इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं जो हमारे पास प्रोडक्ट में गिवन होगा। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं हम two x plus three into में रूट एक्स। मान लीजिए ये हमारे पास फंक्शन है, इनका जो है हमें सोल्व करना है। तो इसके लिए सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया क्या करेंगे, फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन को देखेंगे। सबसे पहले फर्स्ट ये हमारे पास ये रहेगा, सेकंड ये है। तो देखिए किस तरह से हो जाएगा। U जो फंक्शन है, सबसे पहले u को हमने लिखना है एज इट इज, derivative किसका करना है, v का derivative करना है। तो रूट एक्स का मैंने आपको derivative बताया हुआ है किस तरह से होगा। रूट एक्स का derivative इस तरह से हम करेंगे, यानी कि रूट एक्स का derivative करना है, प्लस u कौन सा था हमारे पास वो पहले लिख देते हैं यहाँ पर, two x plus three into में हमारे पास ये रहेगा। इसी तरह से अब प्लस में root x as it is, यानी कि v एज इट इज, और derivative किसका करना है, derivative करना है हमें u का, यानी कि टू एक्स प्लस थ्री का। इसका derivative देखिए क्या हो जाएगा, two x plus three as it is, यानी कि u हमारा as it is, root x का derivative पावर आगे करके पावर कम की, यानी कि रूट एक्स का मतलब x की पावर वन बाई टू। इसका क्या होता है रिजल्ट, वन बाई टू पावर आगे की, फिर हम पावर कम करते माइनस की हो जाती पावर, फिर उसको हम नीचे लिखेंगे इस तरह से। तो इसका result one upon two root x हो जाएगा। तो इसकी मल्टीप्लाई में यानी कि प्रोडक्ट में हमारे पास रहेगा One upon two root x. इसी तरह से अब हम क्या करेंगे, प्लस, अब इसको सॉल्व करेंगे तो root x as it is, अब इंटू में हमारे पास क्या रहेगा, टू एक्स प्लस थ्री का derivative टू एक्स हो जाएगा, यानी कि टू एक्स का टू, थ्री का जीरो हो जाएगा, यानी कि हमारे पास टू रूट एक्स हो जाएगा। इनको अब हम सॉल्व कर लेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, two x plus three upon two root x plus में टू रूट एक्स। अभी इसको हम जो एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो two x plus three plus में फोर क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। एलसीएम लेंगे जब हम टू रूट एक्स, फिर इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे तो सिक्स एक्स यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास result, six x plus three upon में क्या आ जाएगा, टू रूट एक्स, हमारे पास ये रिजल्ट हो जाएगा। तो इस तरह से जो हमें प्रोडक्ट में अगर आ जाता है तो इस तरह से हमने इनको सॉल्व करना होता है। अब देखिए जैसे कि मैंने आपको इसमें प्रोडक्ट में सिखाया, अब हमारे पास क्वोशेंट यानी कि डिवाइड में भी आ सकता है, अपॉन में भी आ सकता है, उनको किस तरह से करते हैं सॉल्व वो देखिए। अब तो यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले हमारे पास क्या रहेगा कि हमारे पास फंक्शन u by we में होगा। जैसे कि पहले हमारे पास किस में था, u into we में था, u into we में था। अब हम जो है इसका किस तरह से करेंगे, u upon we लेकर करेंगे। तो देखिए किस तरह से आ जाएगा रिजल्ट हमारे पास। इसको हम लेकर चलेंगे, देखिए यहाँ से u upon we, इसका derivative अगर हम करें तो किस तरह से करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास v function है वो सेकंड और u first लेकर चलते हैं। सेकंड जो फंक्शन है उसका पहले हमने करना है स्क्वायर अपॉन में, और फर्स्ट फंक्शन को जो है उसका derivative होगा ऊपर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे d upon d x, d upon d x इसका derivative करेंगे, u का derivative करेंगे, माइनस करेंगे। अब यहाँ पर हम जैसे कि पहले हमने प्लस किया था, लेकिन अब यहाँ पे डिवाइड में माइनस करेंगे। U को हमने रखना है एज it is, और derivative किसका करना है, v का। आपने सही बताया, v का derivative करना है। तो इस तरह से हमने इसको सोल्व करना है। तो इसका भी एग्जाम्पल करवा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है इसका एग्जाम्पल क्या रहेगा कि पहले हम क्या करेंगे, देखिए u by we जब भी आएगा आपने पहले v यानी कि जो अपॉन में डिनोमिनेटर में होगा उसका करना है स्क्वायर। जो डिनोमिनेटर में हम हमने स्क्वायर किया जिसका, उसको लिखेंगे ऊपर यहाँ पे v, फिर जो फर्स्ट फंक्शन है कि जो डिनोमिनेटर में था उसको लिखा हमने ऊपर यानी कि उसका derivative, फिर करेंगे माइनस जो हमारे पास u था उसको रखा एज it is, और derivative किसका करना है, v का derivative करना है। तो देखिए एग्जाम्पल करवा देते हैं, उसके बाद जो हम अपने सम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं x plus one upon x, इसका हम derivative करें तो किस तरह से करना होगा। तो सबसे पहले इसको ले सकते हैं, देखिए नीचे वाले का स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर, जिसका स्क्वायर किया उसको ऊपर लिखा यानी कि x को ऊपर लिखा, फिर x प्लस वन का क्या करेंगे, derivative करेंगे, माइनस करेंगे, किसमें से करना है, देखिए x plus one as it is यानी कि u as it is, v का derivative, x का derivative. तो इसको अब हम सोल्व कर लेते हैं, क्या रिजल्ट आ जाएगा, पहले x वन प्लस ज़ीरो, इसका वन इसका ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि one minus x plus one into में वन, नीचे एक्स स्क्वायर। इसको अब हम सॉल्व करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, x minus x minus one, ये रिजल्ट आ जाएगा। ये माइनस को जब हमने इसको सॉल्व किया, माइनस ये माइनस ये दोनों माइनस हो गए, ये दोनों माइनस हो जाएंगे, जिससे यहाँ पर माइनस माइनस हमने लिख दिया। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो क्या रिजल्ट आएगा, x से x कैंसिल आउट, तो minus one upon x square. तो ये हमारे पास इसका derivative हो जाएगा। देखिए जब मैंने आपको अभी दो एग्जाम्पल करवाए, उनको हम दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकते थे जो हमने पहले सीखा था। वो देखिए किस तरह से इसको क्या करेंगे, रूट एक्स को x की पावर वन बाई टू लेकर मल्टीप्लाई कर दे दोनों से, फिर हम इनका derivative अलग अलग कर सकते हैं, जो हमने पिछली एक्सरसाइज में सीख लिया है। इसी तरह से x plus one upon x का भी derivative हम कर सकते हैं। इसको लिख सकते हैं x अपॉन x, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था पिछले एक्सरसाइज में हम ये सीख चुके हैं, x x upon x plus one upon x लेकर इसको सॉल्व करके हम कर सकते हैं। हमारे पास दोनों में दोनों तरीकों से derivative सेम ही आएगा। तो देखिए अब आपने जो है देख लिया है किस तरह से इनका derivative होगा। अब जो हम अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले 5.3 एक्सरसाइज है जो हमारे पास हम स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, आप अपनी बुक में देखिए, differentiate the following functions with respect to x। तो यहाँ पर क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। हमारे पास यहाँ पर फंक्शन गिवन है, प्रोडक्ट में है, इनका जो हमें derivative करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट रहेगा हमारे पास। देखिए यहाँ पर x square plus one, x square plus one into में to x cube plus one, हमारे पास ये फंक्शन है। तो इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं, सबसे पहले इसको y के इक्वलेट करते हैं, जैसा कि अब तक हमने सीखा है। इसको y के इक्वलेट किया, अब क्या करेंगे, इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे टू एक्स क्यूब की एक्स स्क्वायर से, फिर वन से, इसी तरह से वन की एक्स स्क्वायर से और वन से मल्टीप्लाई कर कर देखिए इस तरह से सॉल्व भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया हुआ है, इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। और इसका दूसरा तरीका क्या है, जो अभी हमने सीखा है। अब दूसरा तरीका जो अभी हमने सीखा वो क्या था, u इंटू we का। तो इस पर u अप्लाई हो जाएगा, ये v, यानी कि ये हम u लेकर चलेंगे और ये v। तो u हमने क्या करना होता है, इसको देखिए u को हमने एज it is रखना होता है, v का derivative करना होता है, फिर प्लस v को एज it is और u का derivative. तो u हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस वन है, उसको हमने एज it is रखा। किसका derivative करना है, v, और v क्या है, two x cube plus one, इसका derivative करना है। फिर v as it is two x cube plus one को एज इट इज रखा, u का derivative कर दिया।
अब इनका derivative हम कर सकते हैं, तो derivative पावर आगे पावर कम कर कर दोनों का सॉल्व हो जाएगा, यानी कि इसका और इसका दोनों पे यही अप्लाई होगा। पावर आगे करेंगे, पावर कम कर देंगे, तो two x cube plus one से हमारे पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा। देखिए टू एक्स क्यूब का क्या रिजल्ट होगा, टू एज it is रखा, पावर आगे की पावर कम कर दी, फिर इन दोनों की मल्टीप्लाई सिक्स हो गई, तो यहाँ से सिक्स एक्स स्क्वायर। इसी तरह से यहाँ पर भी हम करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन का derivative two x plus zero, तो यहाँ से टू एक्स आ गया। अब इनकी मल्टीप्लाई कर दे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, देखिए सिक्स एक्स की power four, six x square plus four x four power four है प्लस टू एक्स। अभी देखिए पावर जो है यहाँ पर जो सेम है उनको हम प्लस करेंगे, जैसे कि यहाँ पर देखिए पावर x की पावर फोर, x की पावर फोर प्लस होकर टेन एक्स की power four, six x square plus two x हो जाएगा। इस तरह से हम derivative करेंगे। और जैसे कि मैंने आपको पहले सिखाया था 5.2 में, अगर उस तरह से आ जाता, अगर हमें ये नहीं आता तो हम क्या करते, जैसे कि मैंने इस क्वेश्चन के स्टार्टिंग में करके दिखाया, एक्स स्क्वायर की पहले टू एक्स क्यूब से और फिर वन से भी होगी, इसी तरह से वन की टू एक्स क्यूब और वन से हो जाएगी। फिर इसको हम सिंपली सॉल्व कर लेते हैं, जैसे कि सॉल्व कर कर derivative करना होता तब भी हमारे पास यही रिजल्ट आता। लेकिन हम u, u into we कब अप्लाई करेंगे हमें ये पता कैसे चलेगा, जब हमारे पास देखिए यहाँ पर हमारे पास नॉर्मल में था पावर हमारे पास वन थी, होल की पावर वन थी, लेकिन कई बार हमारे पास पावर टू से बढ़कर थ्री फोर फाइव सिक्स इस तरह जाए, थ्री तक तो हम सॉल्व कर लेंगे, थ्री तक तो हमें सिखाया गया है कि अगर किस तरह से सॉल्व होता है, लेकिन अगर फोर पावर आ जाए, फाइव पावर आ जाए तो उसको किस तरह से करना है, तब हम इस पे यू और वी का अप्लाई करते हैं, you into we. तो इस बात पे हमने ध्यान रखना है। इसी तरह देखिए सेकंड पार्ट ऐसी क्वेश्चन का हमारे पास v function जो है यू और वी हमें गिवन होगा क्वेश्चन में। देखिए यू को हमने क्या लिया हुआ है, x plus one upon x, यानी कि ये हमारा u है, इनटू में हमारे पास root x plus one upon root x है, तो ये हमारे पास फंक्शन है, इसको y के इक्वल हमने लेट किया। अब क्या करेंगे, इस पे u into we apply कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में करके दिखाया था, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको क्या अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पर जो है मैं आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ कि इसकी मल्टीप्लाई हमने पहले इन दोनों से की, देखिए इस तरह से, फिर हमने इसकी मल्टीप्लाई इन दोनों से की है। यहाँ पर मल्टीप्लाई कर कर लिखा, क्योंकि मैंने आपको बताया था अगर हमारे पास पावर में होल की पावर दी जाती है, जैसे देखिए यहाँ पर हमारे पास पावर कितनी थी, होल की पावर दोनों की वन थी, तो हम इसको जो है मल्टीप्लाई कर कर भी सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि इनकी हमने मल्टीप्लाई कर दिया आपस में, फिर इसको जो हमारे पास अलग अलग हो जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर x की power three by two plus root x upon x, इस तरह से हमारे पास ये वैल्यूज हो जाएंगी, इनको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे उसी तरह से सॉल्व करेंगे, पावर आगे की पावर कम की, देखिए थ्री बाई टू को हमने देखिए आगे कर कर लिखा, थ्री बाई टू आगे किया, फिर इसमें पावर कम कर दी, पावर कितनी कम करनी होती है, वन कम करनी होती है, तो x की पावर वन बाई टू हो जाएगी। इसी तरह से जो हमारे पास इस तरह से प्रोडक्ट आएगी, फिर इसका क्या करना होगा कि रूट एक्स जो है उसको ऊपर लेकर जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगी x की पावर वन इंटू में x की power minus one by two, base same, power क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। इन दोनों को ऐड कर कर हमने लिखा x की power one by two, power आगे करेंगे, पावर कम करेंगे, फिर x की power minus one by two हो जाएगी यहाँ पर। फिर इसी तरह यहाँ पर भी माइनस वन बाई टू है, इसको हमने आगे किया, पावर आगे की, पावर कम कर दी। इस तरह यहाँ पे भी हमने किया, पावर आगे कर कर पावर कम करनी है। अब देखिए जो आपके पास रिजल्ट आएगा उसमें कुछ आपके पास जो है माइनस में भी पावर्स हैं, कुछ प्लस में भी है, तो हम क्या करेंगे, सभी को प्लस में ले जाएंगे। तो ये पावर माइनस की थी दोनों, इनको देखिए हम अपॉन में ले गए जिससे पावर प्लस में हो गई। और ये रूट एक्स को हम इसको लिख सकते हैं, इसको भी अपॉन में ले गए, ये भी माइनस की थी हमारे पास, तो जो हमारे पास माइनस की होगी हम उसको डिनोमिनेटर में लिख सकते हैं जिससे वो प्लस की हो जाएगी। इसी तरह से देखिए इसी क्वेश्चन का थर्ड पार्ट है हमारे पास। हमारे पास फंक्शन गिवन है x into x minus three into x square plus x, हमारे पास ये फंक्शन है, इसको हमने सॉल्व करना है। तो देखिए पहले इसको किस तरह से करेंगे सॉल्व, पहले आप x की जो है इन दोनों से मल्टीप्लाई कर दीजिए x minus three से, तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, x square minus three x. इस तरह से यहाँ पर एज it is आ गया। अब क्या करेंगे, इन दोनों की हम फिर से प्रोडक्ट कर सकते हैं, पावर हमारे पास जो है वन ही है इनकी, तो हम मल्टीप्लाई आसानी से कर सकते हैं। तो x स्क्वायर की x स्क्वायर से, इसी तरह से x स्क्वायर की फिर x से हो जाएगी। फिर क्या करेंगे, माइनस थ्री एक्स की x स्क्वायर से, माइनस थ्री एक्स की x से, इस तरह से हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। इसको जब हम सोल्व करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, तो देखिए क्या रिजल्ट आ जाएगा, x की power four minus two x की पावर थ्री माइनस थ्री एक्स की पावर टू। फिर इनका derivative करेंगे हम, तो पावर आगे गई, फिर पावर कम करेंगे, यानी कि पावर फोर जो है x की उसको आगे लिखा, फिर फोर में से वन माइनस करके लिख दी पावर में। इसी तरह से हमने यहाँ पर भी किया है और यहाँ पर भी किया, पावर आगे करके पावर कम करनी है। अगर आप इनमें ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ से कॉमन चीज़ दिख रही है टू एक्स, दोनों में टू एक्स कॉमन है तो टू एक्स हमने कॉमन ले लिया, तो result two x square minus three x minus three, इस तरह से हमारे पास इसका derivative हो जाएगा। इसी तरह से देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फोर्थ पार्ट है हमारे पास। हमारे पास फंक्शन गिवन है two x plus one, two x plus one whole की power one by three into में एक्स प्लस वन, हमारे पास ये फंक्शन है। इस पर अगर आप देखें, इस पर आप प्रोडक्ट नहीं कर सकते क्योंकि इसमें हमारे पास जो है पावर वन बाई थ्री है, तो पावर वन बाई थ्री को हम सॉल्व करना नहीं जानते, तो हम क्या करेंगे, इस पर u into we apply कर सकते हैं। जो दोनों मैंने भी आपको u बिना u into we के किए थे, आप u into we से भी उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हम इसको u और v लेकर चलेंगे, इसको हमने u लिया और इसको v लिया, तो इसका derivative मैंने अभी आपको बताया, u को एज it is, v का derivative माइनस नहीं रखेंगे इस बार, आपने ध्यान रखना है। माइनस हम कब यूज करते हैं, u upon we में, लेकिन यहाँ पे हमारे पास u into we है तो ये प्लस में आएगा। बच्चे इसी में कंफ्यूज होते हैं कि माइनस का कब था और प्लस का कब था। जब प्रोडक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तब हम इसमें जो है प्लस का रखेंगे। जब हमारे पास डिवाइड में यानी कि Q by P by Q की फॉर्म में होगा तब हम इसमें माइनस करेंगे।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, v as it is u का derivative. तो u हमारे पास ये है और v हमारे पास ये है, तो इनका देखिए किस तरह से u as it is रखा, देखिए u को एज इट इज रखा, v का derivative कर दिया यहाँ पर देखिए इस तरह से। इसी तरह से v को एज इट इज रखना है और u का derivative करना है। तो यहाँ पर देखिए अब क्या हो जाएगा, ये तो एज इट इज आ जाएगा, x प्लस वन का derivative क्या होता है, x प्लस वन का derivative वन होगा, तो हमारे पास यही रिजल्ट आ जाएगा। इसी तरह से देखिए अब two x plus one whole की पावर वन बाई थ्री का derivative करना है, तो पावर आगे करेंगे, पावर कम कर कर लिखा, देखिए यहाँ पर जैसे कि मैंने अभी आपको सिखाया था पिछले एक्सरसाइज में, पावर आगे करेंगे, पावर कम कर कर लिखेंगे और इनटू में जो x था यानी कि टू एक्स प्लस वन उसका भी derivative होगा, तो उसका derivative two x plus one का derivative टू हो जाएगा। फिर इनके हम मल्टीप्लाई करें, फिर अगर इसमें देखेंगे मल्टीप्लाई करने के बाद देखेंगे तो हमारे पास जो है एक चीज़ कॉमन है, वो देखिए क्या चीज़ कॉमन है, टू एक्स की पावर वन बाई थ्री कॉमन है। तो यहाँ से अगर हम टू एक्स की पावर वन बाई थ्री लेंगे तो यहाँ पर वन रह जाएगा। इसी तरह से देखिए यहाँ से भी अगर हम वन बाई थ्री कॉमन लेते हैं तो यहाँ से माइनस टू अपॉन थ्री हम माइनस ले करेंगे इसको तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, माइनस थ्री बाई थ्री यानी कि माइनस वन हो जाएगा। आप इनके प्रोडक्ट के देखिए फिर इस तरह से लिखेंगे, हमने यहाँ से कॉमन लिया तो two x plus one whole की power minus one, minus one बचेगी। हमने टू और वन बाई थ्री की मल्टीप्लाई करके टू बाई थ्री लिखा और इन टू में इसको लिख दिया एज इट इज़. अब इनको हम सॉल्व कर लेंगे, यानी कि two x plus one whole की power minus one x plus one जो है इनका क्या करेंगे, अपॉन में ले जाएंगे। इसको अपॉन में क्यों लेके जाएंगे, पावर देखिए क्या है इनकी, इसकी पावर माइनस में है, पावर माइनस में है तो इसको अपॉन में ले जाएंगे देखिए इस तरह से। फिर इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेके इसको सॉल्व करेंगे देखिए इस तरह से, तब हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा eight x plus five, eight x plus five upon में three into two x plus one, हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। और फिर इसमें अगर आप फिर देखेंगे, फिर इसमें देखिए एक चीज़ फिर कट जाएगी, वो क्या है कि टू एक्स प्लस वन, यहाँ पर टू एक्स प्लस वन की पावर वन बाई थ्री, एक में पावर वन है, एक में माइनस वन बाई थ्री है, ये अपॉन में आकर माइनस का होगा। फिर इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, टू अपॉन थ्री आ जाएगा। यहाँ पर हमारे पास two x plus one whole की पावर टू बाई थ्री हो गई। इस तरह से हम इसका derivative करेंगे। इस तरह से देखिए इसी क्वेश्चन का हमारे पास फिफ्थ पार्ट है, हमें फंक्शन गिवन है फाइव एक्स क्यूब, क्या फंक्शन है five x cube plus three x minus one into में एक्स माइनस वन, हमारे पास ये फंक्शन गिवन है। तो यहाँ पर हम दोनों तरीकों से अप्लाई कर कर देख सकते हैं कि x की हम मल्टीप्लाई इन तीनों से करेंगे पहले, फिर माइनस वन की इन तीनों से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर हम इनका derivative कर लेंगे। तो इसी तरह से हम u इंटू we भी अप्लाई कर सकते हैं। तो u हमने एज इट इज़ रखा, v का derivative करेंगे, फिर को एज इट इज रखना है, u का derivative करना है, तो इसका और इसका हम derivative कर देंगे, बाकियों को एज इट इज रखा। देखिए इसको एज इट इज रखा, x माइनस वन का derivative वन हो जाएगा, जैसे सही बताया आपने वन हो जाएगा। इस तरह से x minus one as it is. अब इसका derivative देखिए क्या हो जाएगा, फाइव एक्स क्यूब है तो इसका derivative पावर आगे की पावर कम करके लिखा, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन हो जाएगा और x की पावर टू हो जाएगी। इसी तरह से थ्री एक्स का derivative थ्री हो जाएगा, माइनस वन का derivative ज़ीरो हो जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास ये रिजल्ट आएगा। अब इनकी हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो पावर देखिए किस तरह से हो जाएगी मल्टीप्लाई, यहाँ पर हमारे पास सेम आ जाएगा। फिर x की मल्टीप्लाई हम करेंगे, देखिए यहाँ पर x की मल्टीप्लाई दोनों से होगी इस तरह से, फिर माइनस वन की इन दोनों से हो जाएगी। तो इस तरह से देखिए हमारे पास रिजल्ट आएगा। इनको हम सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा twenty x cube minus fifteen x square plus six x minus four, हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। तो ये इसका क्या हो जाएगा, derivative हो जाएगा। इसी तरह से देखिए इसी क्वेश्चन का सिक्स्थ पार्ट है हमारे पास, x square minus four x, x square minus four x plus five into में एक्स क्यूब माइनस टू। तो इसका हमें derivative करना है, तो इस पर भी हम वही अप्लाई कर सकते हैं u और v का। तो u हमने एज इट इज रखा, v का derivative करना है, v को एज इट इज रखा और u का derivative करना है। तो यहाँ पर देखिए क्या रिजल्ट आ जाएगा। इसको तो हमने एज इट इज रखा, इसको हम जो है derivative कर कर लिखेंगे, यानी कि पावर आगे की पावर कम करेंगे। एक्स क्यूब माइनस टू का तो जीरो है, आपने उस पर ध्यान नहीं देना। देखिए एक्स क्यूब का derivative पावर आगे पावर कम, तो ये रिजल्ट आ जाएगा। इसी तरह से फिर हम क्या करेंगे, इसका भी derivative करेंगे, x square minus four x plus five का derivative पावर आगे पावर कम की टू एक्स और माइनस फोर एक्स का derivative माइनस फोर। फिर हम जो है इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे, जैसे जैसे कि भी मैंने आपको सिखाया थ्री एक्स स्क्वेयर की इन तीनों से मल्टीप्लाई होगी। फिर हम क्या करेंगे, एक्स क्यूब की इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद माइनस टू की इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे। फिर देखिए इस तरह से हमने मल्टीप्लाई कर कर लिखा है। इसको सिंप्लीफाई करें तो रिजल्ट हमारे पास फाइव एक्स की पावर फोर, फाइव एक्स की power four minus sixteen x cube minus का सिक्सटीन एक्स क्यूब प्लस का fifteen x square minus four x plus eight, हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। तो आप इनकी जो सिंप्लीफाई करेंगे, जैसे कि यहाँ पर जो प्लस होगा उनको प्लस कर कर लिखा, इस तरह से जो माइनस होगा उनको माइनस कर कर लिखा, इस तरह से आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा। तो देखिए इसी तरह से हमारे पास इसी क्वेश्चन का सेवन्थ पार्ट है। हमारे पास फंक्शन गिवन है x प्लस वन होल की power three, x plus one whole की पावर थ्री इंटू में three x plus one whole की पावर फाइव। तो देखिए अब इसको जो हम क्यूब को तो सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन पावर फाइव को हमें सॉल्व करना नहीं आता, तो हम यहाँ पे u इंटू we he apply करेंगे, हम इस पर दूसरा तरीका अप्लाई नहीं कर सकते।
तो u को हमने लिखा एज इट इज़, किसका derivative होता है, v का derivative होता है, तो यहाँ पर हमने derivative करना है। इसी तरह से फिर हम क्या करेंगे, v को एज इट इज़ रखेंगे और derivative किसका करेंगे, u का derivative करेंगे। तो देखिए अभी ये जो हमने सेम करना है, अब जो रह गए उनका derivative कर दीजिए। जैसे कि क्या रह गया, देखिए यहाँ पर three x x plus one whole की पावर फाइव है, तो पावर आगे करेंगे, पावर कम कर कर लिखेंगे, तो पावर आगे करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, देखिए यहाँ पर पावर आगे कर कर लिखेंगे five three x plus one whole की पावर फोर इंटू में थ्री एक्स का derivative थ्री, तो यहाँ से थ्री और फाइव की मल्टीप्लाई फिफ्टीन, यानी कि फिफ्टीन हो जाएगा। इस तरह से three x plus one whole की पावर फोर हो जाएगी। अब क्या करेंगे, जो हमारे पास derivative रह गया, देखिए अब इसका भी derivative करेंगे, एक्स प्लस वन होल की पावर थ्री, पावर आगे पावर कम, पावर आगे पावर कम कर कर लिखा, फिर एक्स का derivative वन हो जाएगा। इस तरह से हमने इसको लिखा सिंप्लीफाई कर कर। अब देखिए इनकी जो मल्टीप्लाई होगी, अब जो मल्टीप्लाई करने के लिए है उनके अब हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या फिर हम देखिए इनमें से जो है कॉमन भी ले सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं कि जो है फिफ्टीन को हमने पहले लिखा, क्यूब और फोर की पावर जो है उनको एक साथ लिखा, इस तरह से हमने प्लस कर कर इनको भी इसी तरह से किया। अब इसमें देखिए थ्री एक्स प्लस वन की पावर फोर है, इसमें थ्री एक्स प्लस वन की पावर फाइव है, तो जो छोटा है उसको कॉमन ले लीजिए, जैसे कि पावर फोर छोटा है तो हमने पावर फोर को कॉमन लिया। इसी तरह से एक्स प्लस वन होल की power three, x plus one whole की पावर टू, तो पावर टू छोटी है तो उसको कॉमन लिया। अब जो रह गया उसको लिखा, जैसे कि फिफ्टीन, इसमें देखेंगे तो फिफ्टीन, इसमें ये पूरा हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पे एक्स प्लस वन बच गया, बच गया इस तरह, और इस तरह यहाँ पर भी हमने इसको देखा और हमारे पास ये रह गया। अब इनकी जब मल्टीप्लाई कर कर सॉल्व करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, एट एक्स प्लस सिक्स आ जाएगा। बाकी तो हमने कॉमन लेकर किया था और इस पूरे में से थ्री भी कॉमन था, यानी कि इनमें से थ्री भी हमारे पास कॉमन आ गया था, तो इसलिए इंटू में थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से इसका derivative करना होगा हमें। इस तरह से देखिए एट्थ पार्ट है हमारे पास इसी क्वेश्चन का, हमारे पास फंक्शन गिवन है एक्स प्लस ए होल की power m, x plus a whole की पावर एम इंटू में एक्स प्लस बी, क्या है, एक्स प्लस बी होल की पावर एन। तो इसको किस तरह से करेंगे देखिए, अब इसमें हमारे पास नंबर नहीं है, लेकिन हमने derivative उसी तरह से करना है, पावर आगे करनी है फिर पावर कम करनी है। तो derivative के लिए सबसे पहले u और v पता होना चाहिए किसको u ले रहे हैं किसको v। तो फर्स्ट फंक्शन को हमने u लिया, सेकंड को v, फिर क्या करेंगे u को एज it is रखेंगे, किसका derivative करना है, v का derivative करना है।
फिर v को एज it is रखा, u का derivative कर दिया। तो इस तरह से derivative हमने करना होगा। तो इसको हमने एज it is किया, इसका derivative देखिए क्या हो जाएगा, पावर आगे करेंगे, पावर कम कर कर लिखी एन माइनस वन और x प्लस बी का derivative, x का derivative x के रिस्पेक्ट में वन, b का derivative कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर वन हमारे पास derivative में आ गया। इसी तरह से इसको एज it is किया, इसका derivative करेंगे, पावर आगे की पावर कम की, m minus one हो जाएगी पावर, और x प्लस ए का derivative वन हो जाएगा, x का derivative वन और a का जीरो हो जाएगा। फिर इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, इनको हमने सिंप्लीफाई कर कर देखिए इस तरह से लिखा, इनको सिंप्लीफाई कर कर हमने लिखा है यहाँ पर। फिर इनमें देखें कि हमारे पास क्या चीज़ कॉमन आ रही है। अगर आप इनमें देखेंगे आपके पास x plus a, x plus a m जो है उनकी पावर माइनस वन में, माइनस वन छोटी होगी ना, तो हमने वो कॉमन लिया, तो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर भी हमने कॉमन लेंगे, x प्लस पी होल की पावर एन माइनस वन हमने कॉमन लिया। फिर जब हम इनको कॉमन ले लेंगे तब हमारे पास देखिए क्या रिजल्ट आ जाएगा। पहले आप देखिए इनमें से हमने किस तरह से कॉमन लिया। सबसे पहले जो है इनमें से और इसमें से हमने कॉमन लेना है। तो इन दोनों में देखिए आपके पास जो है सेम चीज़ क्या दिख रही है आपको, जैसे कि एम एम दोनों में है तो जो पावर छोटी है उसको लिया हमने आगे, एम माइनस वन छोटी होगी एम से, इसीलिए एन से भी हमने इसी तरह से किया। अब जो इनमें चीज़ रह गई अब उसको लिख देंगे, जैसे कि यहाँ पर n x plus a whole की पावर m जो थी उसमें से हमारे पास जो है एम माइनस वन आ गया, तो क्या रिजल्ट रह जाएगा उसको हमने लिखा इस तरह से। यहाँ पर देखिए इस तरह से जब हम इनको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, m इनमें से भी हम कॉमन ले सकते हैं, m प्लस एन में से x कॉमन, देखिए इन दोनों में से x कॉमन, यहाँ पर x कॉमन ले लिया और दोनों को बाकी को एज इट इज़ रख दिया। तो यहाँ पर इस तरह से हमने ये कॉमन लेकर सोल्व करना है। अगर आपको कॉमन लेना नहीं आ रहा तो आप क्या कीजिए, आप इसको यहाँ तक भी स्टॉप कर सकते हैं, यानी कि हमारा क्वेश्चन यहाँ पर भी कंप्लीट है। तो आपको अगर ऐसे कॉमन लेना नहीं आएगा पेपर में तो आप इसको यहाँ तक ही रख सकते हैं। इस तरह से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड। सेकंड का फर्स्ट पार्ट है हमारे पास, इसमें हमें करना क्या होगा देखिए, differentiate of the following functions with respect to x. हमारे पास अब u by we की फॉर्म में है, किसकी फॉर्म में है, u by we, यानी कि हमें Quotient rule लगाना होगा। सबसे पहले Quotient rule ध्यान दीजिए क्या था, v का square v as it is, u का derivative माइनस या प्लस माइनस आएगा, आपने सही बताया माइनस। फिर क्या करेंगे, u को एज it is रखेंगे, v का derivative कर देंगे। तो इस तरह से हमने को सोल्व करना है, ध्यान रखना। तो हमारे पास फंक्शन है देखिए x square plus three x plus one upon में x square minus x plus one, हमारे पास ये फंक्शन है। तो इस पर u by we he apply होगा क्योंकि इसको जो हम अलग अलग नहीं कर सकते। जैसे कि हमने पहले x प्लस वन सॉल्व किया था, x plus one upon x को जब हमने सॉल्व किया था तब हमने x बाई x अलग किया और one by one by x अलग किया था। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये सॉल्व नहीं होगा। तो अब इसका क्या करेंगे, u by we apply करेंगे, v का स्क्वायर कर दिया, यानी कि नीचे वाले का हमने स्क्वायर कर कर लिखा देखिए, फिर नीचे वाला जो था उसको ऊपर एज it is लिखा, फिर हमारे पास जो ये फंक्शन था x square plus three x plus one, इसका करेंगे हम derivative, फिर इसी को लिखना है एज इट इज़ माइनस कर कर, फिर क्या करेंगे इनटू में रखेंगे जिसका हमने स्क्वायर किया था, यानी कि x square minus x plus one का derivative करना है। तो इनका derivative हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको तो एज इट इज़ रखा, x square plus three x plus one का derivative क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर का derivative two x, three x का derivative थ्री, वन का derivative जीरो। तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ गया, टू एक्स प्लस थ्री, तो इसका derivative ये हो गया। इस तरह से इसको एज इट इज़ रखा, फिर इसका derivative करेंगे तो देखिए इसका derivative क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का derivative two x minus x का derivative वन प्लस वन का derivative प्लस जीरो हो जाएगा। तो क्या रिजल्ट आ गया, टू एक्स माइनस वन आ गया, तो ये इसका derivative हो गया। अब इनकी मल्टीप्लाई की है यहाँ पर हमने, देखिए मल्टीप्लाई है हमारे पास, इसको हम सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा, देखिए minus four x square plus four upon में x square minus x plus one whole का स्क्वायर हो जाएगा। फिर अगर आप ऊपर देखेंगे तो ऊपर आपके पास जो है फोर कॉमन आ सकता है, तो हमने फोर कॉमन लिया तो result minus x square upon में x square minus x plus one का होल स्क्वायर। तो इस तरह से देखिए हमने जो है सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया है। तो बाकी के जो नेक्स्ट सम है वो हम अगली वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि आपको business mathematics रिलेटेड नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।